आप देखें दुनिया में हिंदुइज़्म या क्रिश्चियनिज़्म या जो भी है, ये सब मुसलमानों पर जुल्म कर रहे हैं। पहले भी बात की है, हमें अपने आप को चेंज करना है, अपने मुल्क को चेंज करना है।
बिल्कुल सही बात।
इस्लाम के झंडे के नीचे फ़िरका वारियत से निकल कर इकट्ठे होना है, फिर हम दुनिया की आंखों में आंखें डालकर कहेंगे कि भाई गिव एंड टेक, आप इस हाथ से हमें इज़्ज़त देंगे तो इस हाथ से लेंगे।
हाँ जी। कुछ कुछ मुल्ला ऐसे हैं जो ना साइंस को प्रमोट कर रहे हैं, साइंस नहीं पढ़ेंगे हम तरक्की कैसे करेंगे ना। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक हम इस कंफ्यूजिंग में है कि भाई वो तुमने ऐसे कर दिया तुम काफिर, वो शिया इधर तो तुम काफिर, हम यहाँ पर हर बंदे को मुसलमान को काफिर कह रहे हैं, तो जन्नत में कौन जाएगा?
यार जो बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है वो मुसलमान है, वो मुसलमान है, वो जन्नत में जाएगा।
उसको ईमानदार होना पहले ज़रूरी है।
हेलो गाइस, मेरा नाम धीमान और आप देख रहे हैं Nation Bro। एक पाकिस्तानी बंदा है जिसका कहना है कि हिंदू की वजह से पूरी दुनिया के अंदर लड़ाई हो रही है। अब इनके लॉजिक सुनकर आपकी हंसी नहीं रुकेगी। पहले आप इनके लॉजिक सुनिए, इनकी बातें सुनिए। वीडियो है DAILY SWAG का, फिर हम बात करते हैं इस वीडियो के अंदर जो बातें की गई हैं उसके बारे में।
आप देखें दुनिया में हिंदुइज़्म या क्रिश्चियनिज़्म या जो भी है, ये सब मुसलमानों पर जुल्म कर रहे हैं। हिंदुइज़्म जो है ना, ये दुनिया में फसादात फैला रहा है, लेकिन उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो उनके जो हुक्मरान हैं या उनके जो लीडर्स हैं वो उनकी बेस पे है।
अच्छा जी,
देखिए अल्लाह ताला की ज़ात ने फरमाया है कि मैं किसी की मेहनत रायगा नहीं करता, ठीक है।
हाँ जी, बिल्कुल सही बात।
और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान या इस्लाम के अलावा आखिरत में किसी भी मज़हब का कोई हिस्सा नहीं है, ठीक है।
अच्छा
उनकी जो भी अच्छाइयाँ होंगी उनको इस दुनिया में उनका सिला मिलेगा। इसलिए हिंदुइज़्म देखें वो पाकिस्तान के लिहाज से ही अगर आप देख लें, चले हम इंडिया की बात करते हैं तो वो हमसे हर फील्ड में आगे हैं। रेलवे देख लें, फ़्लाइट्स देख लें, आप उनके इंजीनियर्स देख लें, सिविल देख लें, जो भी इदारा देखें वो हमसे बहुत आगे हैं। इसलिए वो दुनिया में अपना वो पैसे के बलबूते पर अपनी तारीफ़ करवा रहे हैं। हमें क्या करना चाहिए, हमें इस्लाम को अपनाना चाहिए। कम से कम हम मुसलमान होते हुए हम इस्लाम को अपनाएं, ठीक है। हम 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 पाँच टाइम नमाज़ नहीं पढ़ते, ठीक है, तो हमने इस्लाम को क्या, हम अपनी ज़िंदगी में इस्लाम लाएंगे। अपनी ज़िंदगी में जब इस्लाम आ जाएगा तो हम पाकिस्तान में इस्लाम लाएंगे। पाकिस्तान में आएगा तो फिर हम दुनिया को बताएंगे कि इस्लाम जो है ये अमन का दर्स देता है, इस्लाम जो है ये इंसानियत का दर्स देता है, इस्लाम जो है ये अच्छाई और बुराई में फ़र्क को वाज़ेह करता है।
अब आपने बात की इस्लाम की, आपने अच्छी बात की, लेकिन आपने जो हिंदुइज्म के बारे में बात की ऑन द कैमरा लेकर, हमें थोड़ा सा किसी भी रिलीजन के बारे में बुरा कहने से पहले सौ दफ़ा सोचना चाहिए ऑन द कैमरा।
बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे,
हम अगर ये कहेंगे कि भाई हिंदू अच्छे नहीं, हिंदू बुरे हैं, या ईसाई अच्छे नहीं वो बुरे हैं, तो इससे हमारा बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा।
बिल्कुल
अगर आप किसी को बुरा कहेंगे कोई आपको अच्छा नहीं कहेगा।
मैं मैं बिल्कुल मैं मैं आपको इस बात का क्लियर कर दूं, मैंने तमाम हिंदुओं को बुरा नहीं कहा, ठीक है।
आप पढ़े लिखे लोग, पढ़े लिखे लग रहे जी
हम सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम की अच्छाई को बयान करने के लिए इधर हम आपके साथ आ, मतलब इकट्ठे हुए हैं।
जी जी
हिंदुइज़्म बुरा नहीं है, मैं ये बात ये मैं बात क्लियर कर दूँ। आप हर फील्ड में देख लें, पाकिस्तान के अलावा इंडिया में चले जाएं, गुजरात में चले जाएं, इंडिया के आप बर्मा में चले जाएं, ईरान में, इराक़ में, शाम में, फ़लस्तीन में देख लें, ये सब लोग जो हैं ये मिलकर इस्लाम को दबा रहे हैं।
अब आप, आपने एक बात की कि जिस तरह से इस्लाम को आ, आप दबा रहे हैं, कह रहे हैं कि हमें खुद इतना पावरफुल होना चाहिए। अभी आप देखें कि हमारे अपने अमाल कितने को हैं।
ये
सऊदी अरेबिया में आप चले जाएं, दुबई में आप चले जाएं, वहाँ पर कल मुझे एक बंदा मिला, वीडियो मेरे पास अवेलेबल है, आप जाकर देखिएगा वीडियो। दुबई के अंदर पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तान आके कहता कि भाई वहाँ पर पाकिस्तानियों को पूछता ही नहीं है, हम इतने बेईमान हैं, हम वादा खिलाफी करते हैं, हम किसी चीज़ को पूरा नहीं करते, वो हमसे ज़्यादा हिंदुओं पर, इंडिया के मुसलमान, इंडिया पर ज़्यादा यकीन करते हैं। तो इसके पीछे भी तो हमारी गलती है ना।
देखें देखें
दुनिया को हम अगर ईमानदार होकर साबित करेंगे तो हमारी वैल्यूज़ कुछ और होंगी।
देखें, अगर हमने अपने आप को पावरफुल करना है, अपने आप को रिस्पेक्ट के काबिल करना है, तो ज़ाहिर बात है हमें ईमानदार होना पड़ेगा।
ईमानदार होना पड़ेगा।
लेकिन ईमानदार होने के लिए भी हमें इस्लाम पढ़ना पड़ेगा। मैं भी थाईलैंड का प्राइम मिनिस्टर किसी भी अच्छे मुसलमान को ना मिला हो ज़िंदगी में, ठीक है, लेकिन हम बदनाम हो चुके हैं, इस्लाम को बदनाम कर दिया गया है।
जी। हाँ जी,
देखें, सबसे ज़्यादा लाशें भी हमारी गिरती हैं और सबसे ज़्यादा बदनाम भी हमारा मज़हब है, ठीक है। इसलिए मैंने पहले भी बात की है, हमें अपने आप को चेंज करना है, अपने मुल्क को चेंज करना है।
बिल्कुल सही बात।
इस्लाम के झंडे के नीचे फ़िरका वारियत से निकल कर इकट्ठे होना है, फिर हम दुनिया की आंखों में आंखें डालकर कहेंगे कि भाई गिव एंड टेक, आप इस हाथ से हमें इज़्ज़त देंगे तो इस हाथ से लेंगे।
हाँ जी,
ये जो उलमा की आप बात करें, हर मौलवी फ़िरका परस्त नहीं है या मुल्लाइज़म जो है,
नहीं नहीं, हर मौलवी की बात नहीं कर रहा मैं, कुछ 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 मुल्ला ऐसे हैं जो ना साइंस को प्रमोट कर रहे हैं, साइंस नहीं पढ़ेंगे हम तरक्की कैसे करेंगे ना। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक हम इस कंफ्यूजिंग में है कि भाई वो तुमने ऐसे कर दिया तुम काफिर, वो शिया इधर तो तुम काफिर, हम यहाँ पर हर बंदे को मुसलमान को काफिर कह रहे हैं, तो जन्नत में कौन जाएगा?
देखें मेरी बात सुने, ये जो है ना, ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात हैं, ये सदियों से चले आ रहे हैं।
नहीं, मुसलमानों के आपस के मामला हैं।
आप बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप बर्रे सगीर में देख ले, सबसे ज़्यादा जो मसले मसाइल है ना, ये बर्रे सगीर में है, ठीक है, जहाँ पे सूफिया उलमा, मतलब वो मुहद्दिस या वो सूफ़ीज़म ज़्यादा था, इस वजह से ये सारे मामलात हुए।
हाँ जी,
वल्लाहु आलम, अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है इसमें अच्छाई हो सकेगी कि नहीं हो सकेगी। लेकिन मेरी सबसे रिक्वेस्ट है यार, जो बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है वो मुसलमान है, वो मुसलमान है, वो जन्नत में जाएगा।
उसको ईमानदार होना पहले ज़रूरी है।
आप हकूकुल्लाह भी अदा करें, आप हकूकुल इबाद भी करें, कोई बंदा काफर नहीं है जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सिद्क़ दिल से पढ़ लेगा।
और जो कहते हैं ये जो काफिर है काफिर है काफिर है, इसका क्या हल है?
मैं देखें, इसमें ये चीज़ क्लियर है कि उनको ख्याल करना चाहिए, काफर बहुत बड़ा फतवा है, कुफर किसी को कहना बहुत बड़ा फतवा है।
हाँ जी,
यार आप पॉइंट है
स्टेज पे खड़े होकर गालियां भी मैंने सुनी हुई हैं।
यार, बहुत निकाल दे। देखें, इसमें मेरा कसूर है, इसमें आपका कसूर है।
हम फॉलो करते हैं वो करते हैं।
आ, आपके मसलक का मौलवी स्टेज पे बैठा होगा, वो दो गालियां देगा, आप नीचे से कहेंगे नारा तकबीर, मैं कहूँगा नारा रिसालत।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही हो गया,
यार हमें ऐसे नहीं कहना, आपने कहना है कि भाई आपने गाली दी है, आप इसको साबित करो।
बिल्कुल सही हो गया।
और हम डरते कहते नहीं, हम उठ के खड़े होंगे, उसके पंद्रह बंदे साइड पे बैठे होंगे, वो हमें मार देंगे, हमें जिंदा जला दिया जाएगा भाई, हमारे घर वालों को हमारी लाश भी नहीं मिलेगी।
जज से पूछो, हाँ जी, जज से पूछो, जज से पूछो सर, जज से पूछो तो हमारे तो अदालत की तौहीन, अगर मौलवी से पूछो तो मज़ा मज़हब के आप मज़हब से बाहर हो गए, अगर आप पूछोगे हमारे आर्मी से तो आपने कर दिया भाई लो तोड़ दिया।
हमें इस चीज़ से बचना होगा। अच्छे अच्छे
ये यही तो हालात है।
नहीं नहीं मैं बताता हूँ, देखें अल्हम्दुलिल्लाह आर्मी एक बहुत रिस्पेक्टेबल अदारा है।
नहीं नहीं, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, मैं मिसाल दे रहा हूँ।
नहीं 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 मैं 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 हर चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ। अदालत अदलिया एक बहुत रिस्पेक्टेबल अदारा है, उलमा बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टेबल लोग हैं, हमें इनकी इज़्ज़त करनी चाहिए। हर बंदा बुरा नहीं होता, लेकिन ये चीज़ मैं क्लियर कर दूँ, हर बंदा अच्छा भी नहीं होता। एक ही दायरे में आपको अच्छे लोग भी मिलेंगे, बुरे लोग भी मिलेंगे। यार आप बुरे लोगों के पास क्यों जाते हो?
देखिए, पाकिस्तानी मुस्लिम है और पाकिस्तानी मुसलमानों का हंड्रेड परसेंट मानना होता है कि पूरी दुनिया जो है पाकिस्तान के खिलाफ खड़ी हुई है, पूरी दुनिया इस्लाम के खिलाफ खड़ी हुई है, पूरी दुनिया इस्लाम को बदनाम करने में लगी है, पूरी दुनिया पाकिस्तान को ख़त्म करने में लगी है। ये मैक्सिमम लोगों का मानना होता है। जिस तरीके से आप ये बोल रहे हो कि हिंदू जो है वो पूरी दुनिया के अंदर फसाद कराते हैं, तो ये तो पूरी दुनिया देख रहा है भाई कि कौन फसाद करा रहा है, कौन आतंकवादी हमले कर रहा है और कहाँ कहाँ पर विस्फोट हो रहे हैं। और ये खुद कह रहा है कि इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। मतलब ये खुद कहीं ना कहीं ये मान रहा है कि जो पाकिस्तानी मुस्लिम है इस तरीके की चीज़ें करते हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान का नाम, इस्लाम का नाम ख़राब होता है। अगर हिंदू फसादात फैलाते तो फिर पाकिस्तान के अंदर बम ब्लास्ट क्यों लगातार हो रहे हैं, आप मुझे बताइए। वीक के अंदर एक, मतलब एक सप्ताह के अंदर एक बम ब्लास्ट होता है पाकिस्तान के अंदर, ये रिकॉर्ड रहा है। चाहे आप के पी के उठा के देख लीजिए, चाहे पंजाब, चाहे बलूचिस्तान उठा के देख लीजिए। और आपके यहाँ पर बलूचिस्तान के अंदर तो खुद आपके लोग जो है इतना ज़्यादा उनके ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, और आप बात कर रहे हो कि जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है वो काफ़ी नहीं है। आपके यहाँ पर तो मौलवी के ऊपर लड़ाई करते हैं बाकायदा। अभी हाल ही में आपने खबर देखी होगी, आपने भी देखी होगी कि जो शिया मुस्लिम थे वो दस लाख इकट्ठा थे भारत के बॉर्डर के ऊपर, वो कह रहे थे हमें पाकिस्तान के अंदर नहीं रहना है, हमें यहाँ से जाने दो। तो ये सीख मत दो भैया कि कौन जो है क्या करेगा और कौन पूरी दुनिया के अंदर आतंकवाद फैला रहा है, तो ये सब तुम्हारे कहने से नहीं होगा, ये पूरी दुनिया देखती है। हम बात कर लेते हैं, जैसा कि ये बता रहे थे कि एक ही धर्म सही है, दूसरा धर्म नहीं। भैया ये तुम्हारा मानना है, दूसरे धर्म वाले दूसरी चीज़ मानते हैं, लेकिन तुम्हारी एक दिक्कत है कि तुम उसको एक्सेप्ट नहीं करते हो। दूसरे धर्म वाले ठीक है कह रहे थे हाँ चलो ठीक है सब एक जैसा है, लेकिन तुम्हारी दिक्कत है कि तुम ये भी नहीं कह सकते हो क्योंकि तुम्हारी दिमाग के अंदर ये चीज़ें भरी गई हैं। क्या इन लॉजिकल वाली बातें हो रही हैं कि हिंदू जो है पूरी दुनिया के अंदर आतंकवाद फैलाता है, ये करता वो करता है, इस तरीके की बातें आप करके अपने आप को सही साबित नहीं कर सकते हो। और ये मानसिकता है पाकिस्तानी, मैक्सिमम पाकिस्तानियों की मानसिकता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आतंकवाद होता है, तालिबान जो है अफगानिस्तान के अंदर आतंकवाद करता है, इराक, ईरान, सीरिया के अंदर आतंकवादी सब आतंकवाद फैलाते हैं, तो ये कौन फैला रहा है भाई? वहाँ कोई हिंदू नहीं है, फिर क्यों आप लड़ मर रहे हो? सोचने वाली बात है। आपका क्या कहना है इन लोगों के बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।